Good evening. हम लोग कर रहे हैं फोटोसिंथेसिस इन हायर प्लांट्स। इसमें हम लास्ट टाइम सी थ्री और सी फोर प्लांट्स के बारे में पूरा डिटेल में पढ़ चुके हैं। एक ये वाली टेबल डिस्कस नहीं की थी, ये करते हैं पहले थर्टीन पॉइंट वन टेबल। इसमें हमें बताना है, जैसे यहाँ पे कैरेक्टरिस्टिक्स दे रखे हैं, सी थ्री प्लांट्स में क्या होंगे और सी फोर में क्या होंगे। जैसे cell type in which Calvin cycle take place. Calvin cycle C three में कहाँ होती है और सी फोर में कहाँ होती है। सी थ्री में होती है मेसोफिल्स में, सी फोर में होती है बंडल शीथ सेल्स में। उसके बाद आते हैं cell type in which initial carboxylation reaction occur. Carboxylation reaction कहाँ पे होती है? इनिशियल कार्बोक्सिलेशन रिएक्शन कहाँ पे, किस सेल में होती है? सी थ्री में मेसोफिल सेल्स में होती है और सी फोर में भी मेसोफिल सेल्स में होती है। How many cells type does the leaf that have fix C O two? C three plants में तो सिर्फ और सिर्फ मेसोफिल सेल चाहिए होते हैं, सी फोर में बंडल शीथ सेल और मेसोफिल सेल्स दोनों चाहिए होते हैं। What is the primary C O two acceptor? Primary C O two acceptor क्या होता है? सी थ्री में आर यू बी पी होता है और सी फोर में पेप होता है। हम्म। अब आता है उसके बाद में नंबर ऑफ द कार्बन, ये तो हो गया। Which is the primary C O two fixation product? Number of carbon in primary C O two acceptor, नाम क्या है? आर यू बी पी, और उसमें कितने कार्बन होते हैं? फाइव। पेप में कितने होते हैं? सी फोर में होगा सी ओ टू एक्सेप्टर का नाम पेप और उसमें होते हैं थ्री कार्बन एटम्स। फिर आता है which is the primary C O two fixation product. Which is the primary C O two fixation product? C three में होता है पी जी ए और सी फोर में होता है ओआ। फिर आता है number of carbon in the primary C O two fixation product. P G A में कितने होते हैं? थ्री, ओआ में फोर। फिर उसके बाद आता है does the plant have rubisco. Rubisco कहाँ कहाँ होता है? रुबिस्को होता तो दोनों में है। Does have PEP, PEPcase in both. C three में पेप केस नहीं होता, वो सिर्फ और सिर्फ सी फोर में होता है। Which cell the plant have rubisco? Rubisco कौन से सेल्स के पास होता है? सी थ्री में तो मेसोफिल्स के पास होता है, सी फोर में बंडल शीथ सेल्स के पास होता है। C O two fixation rate under light condition, high light condition, C three में है लो और सी फोर में है हाई। हम्म, फिर आता है whether photo respiration is present at low temperature. Photo respiration C four में तो कहीं भी नहीं होता, सी फोर में अगर होता ही नहीं है तो सी थ्री में भी, इसमें पूछा है लो लाइट इंटेंसिटी में होगा, उसमें नेग्लिजिबल होगा।
Whether photo respiration is present at high light high light intensity उसमें होगा high. Whether photo respiration would be present at low C O two concentration उसमें भी होगा, उसका भी high. Whether photo respiration would be present at high C O two concentration उसमें नेग्लिजिबल होगा। और सी फोर में तो कहीं फोटो रेस्पिरेशन होता ही नहीं है। अब इनमें टेम्परेचर कौन कौन सा चाहिए होता है? सी थ्री वालों को तो चाहिए होता है ट्वेंटी टू ट्वेंटी फाइव, इतना टेम्परेचर होना चाहिए, मतलब मिनिमम ट्वेंटी टू ट्वेंटी फाइव। और जो सी फोर प्लांट होते हैं उनमें होना चाहिए थर्टी टू फोर्टी। हम्म, अब इनके एग्जाम्पल्स क्या क्या होते हैं? एग्जाम्पल सारे डायकॉट वाले तो सी थ्री में आते हैं, जैसे राइस, वीट, ये सारे के सारे इसमें आते हैं। सी फोर में आते हैं मेज, सॉर्गम और शुगर केन। अगर ये वाला टेबल किसी को समझ नहीं आया हो तो आप कमेंट में दोबारा पूछ सकते हो। यहाँ पे हमारा C three cycle, C four cycle ये पूरा ही कंप्लीट हो गया। अब स्टार्ट करना है फोटो रेस्पिरेशन। फोटो रेस्पिरेशन को ही हम बोलते हैं सी टू साइकिल। इसमें क्या है, rubisco is the most abundant enzyme in the world. ये हमें पता ही है कि rubisco is the most abundant enzyme और प्रोटीन इन द वर्ल्ड। उसके बाद आता है rubisco has much greater affinity for C O two. ये जो फोटो रेस्पिरेशन होता है ना, फोटो रेस्पिरेशन को ही बोलते हैं सी टू साइकिल। हम्म, यहाँ पे क्या होता है, जैसे मैंने बताया था कि जब रुबिस्को है, अगर सी ओ टू का कंसनट्रेशन ज़्यादा है, सी ओ टू ज़्यादा है या फिर कम, वो ऑक्सीजन के कंपेरेबल है, तो आर यू बी पी के साथ जब सी ओ टू कंबाइन होगी तो प्रोडक्ट बनता है थ्री पी जी ए। ये सी थ्री साइकिल में होता है, ये हमने पूरा डिटेल में पढ़ा है। लेकिन अगर ओ टू का कंसनट्रेशन ज़्यादा हो सी ओ टू से, तो क्या होता है, अगर ओ टू का कंसनट्रेशन ज़्यादा होता है तब क्या होता है, जो आर यू बी पी के साथ कंबाइन होके ये क्या बनाते हैं, थ्री पी जी ए का एक कंपाउंड बनता है और एक बनता है, एक बनता है थ्री फॉस्फोग्लाइकोलेट, ये बनता है टू कार्बन कंपाउंड। इस टू कार्बन कंपाउंड बनने की वजह से इसको बोलते हैं, यहाँ पे होता है फोटो रेस्पिरेशन। हम्म, क्योंकि इसके अंदर क्या होगा, अब इसके अंदर न-, कोई भी ए टी पी नहीं बनेगा, एन ए डी पी एच नहीं बनेगा और इसमें सी ओ टू और या फिर शुगर सिंथेसिस नहीं होगा। तो ये डबल वेस्टफुल प्रोसेस होता है। यहाँ पे ये जो टू कार्बन का कंपाउंड बनता है इसकी वजह से इसका नाम सी टू साइकिल भी होता है। ये होता है पूरा फोटो रेस्पिरेशन का। अब ये एन सी ई आर टी में कैसे लिखा हुआ है, in C three plants some O two doesn't bind rubisco and hence C O two fixation decrease. हम्म, ये क्या लिखा है, in C three plants some O two does bind the rubisco and hence CO2 concentration is decreased, hence RUBP instead of being converted to molecule of PGA Bind with the O2 to form a one molecule of phosphoglycerate and phosphoglycolate two carbon compound in pathway called photorespiration. इसको हम बोलते हैं, ये जैसा मैंने अभी बताया कि जब O2 का कंसंट्रेशन ज़्यादा हो तो ये R U B P O two के साथ कंबाइन हो जाते हैं। आर यू बी पी अगर O2 के साथ कंबाइन होगा और उसके बाद R U B P oxygenase से बनता है, एक मॉलिक्यूल तो पी जी ए का बनेगा, लेकिन एक जो बनता है वो थ्री फॉस्फोग्लाइकोलेट का बनता है, जो सी टू जिसमें कार्बन टू, टू कार्बन कंपाउंड का होता है। ये जो, अ, कंपाउंड बनता है ये होता है, इस, इस पूरे पाथवे को हम कहते हैं photo respiration. Photo respiration pathway there is a neither synthesis of sugar nor the ATP. यहाँ पे ना तो शुगर बनता है ना एटीपी बनता है। It result in, it result release of C O two with the utilization of ATP. तो इसमें होता क्या है कि सी ओ टू रिलीज होता है। हम्म, अब सी फोर प्लांट्स में क्या होता है, सी फोर प्लांट में फोटो रेस्पिरेशन तो होता ही नहीं है, फोटो रेस्पिरेशन नहीं होता तो उसमें फिर क्या होता है, ये जो सी फोर प्लांट्स होते हैं ना, increase the concentration of C O two at the enzyme site. This take place the C four acid in mesophyll is broke down in the bundle sheath cell to release C O two. ये सी फोर साइकिल में सी फोर पाथवे जब हम पढ़ रहे थे तो हमने पढ़ा था कि सी फोर एसिड्स बनते हैं मेसोफिल्स में। जब ये बनते हैं सी फोर एसिड तो ये क्या होता है, आगे जाके बंडल शीथ सेल में रिलीज करते हैं सी ओ टू, जिसकी वजह से जो intercellular concentration of C O two होता है ना वो बढ़ जाते हैं। वो बढ़ जाते हैं तो rubisco function as carboxylase minimise the oxygenase activity. तो उसके बाद क्या होता है, अगर सी ओ टू का कंसंट्रेशन बढ़ गया तो डेफिनेटली वो कार्बोक्सिलेज की तरह काम करेगा रुबिस्को। अगर वो कार्बोक्सिलेज की तरह काम करेगा तो उसके बाद उसमें फोटो रेस्पिरेशन नहीं होगा। C four plants lack photo respiration and productivity and yield are better in these plants. इसमें क्या होता है कि इसकी प्रोडक्टिविटी और यील्डिंग कैपेसिटी दोनों बहुत अच्छी होती है इन प्लांट्स की, सी फोर प्लांट्स की, and tolerate to a higher temperature. ये बहुत हाई टेम्परेचर को भी टॉलरेट कर सकते हैं। ये यहाँ हो गया हमारा पूरा फोटो रेस्पिरेशन कंप्लीट। अब इसके बाद हम करेंगे कि फैक्टर क्या-क्या अफेक्ट करते हैं फोटोसिंथेसिस को। उससे पहले अगर कोई भी डाउट है आप मेरे से कमेंट में पूछ सकते हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो लाइक करो, और जिसने भी फोटो रेस्पिरेशन से पहले वाले वीडियोस नहीं देखे हैं उनका लिंक सबका डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ से पूरा कंप्लीट वीडियो देख सकते हो। यह है फैक्टर अफेक्टिंग फोटोसिंथेसिस। क्या-क्या फैक्टर्स हो सकते हैं, इंटरनल भी होते हैं, एक्सटर्नल भी होते हैं। इंटरनल फैक्टर्स क्या होंगे, वो तो जैसे नंबर ऑफ लीव्स कितनी है, साइज़ क्या है, एज क्या है, ओरिएंटेशन कैसा है, नंबर ऑफ क्लोरोप्लास्ट कितने हैं और कितने अमाउंट में क्लोरोफिल, वो क्लोरोफिल मिल रहा है, उनका खुद का internal C O two concentration कैसा है, ये सारे के सारे इंटरनल फैक्टर्स में आते हैं। एक्सटर्नल में क्या क्या आते हैं, एक्सटर्नल में आता है वाटर, एटमॉस्फेरिक सी ओ टू मतलब एटमॉस्फेयर से उन्हें सी ओ टू कितनी मिलेगी, लाइट और टेम्परेचर, ये होते हैं एक्सटर्नल फैक्टर्स। कौन कौन से? वाटर, लाइट, टेम्परेचर और एक कंसंट्रेशन एटमॉस्फेरिक सी ओ टू या फिर कंसंट्रेशन ऑफ सी ओ टू, ये होते हैं एक्सटर्नल फैक्टर्स। ये लिखा भी हुआ है NCERT में, NCERT में सेकंड पैराग्राफ में लिखा हुआ है the external factor would include the availability of sunlight, temperature, CO2 concentration and water. One factor is the major cause is the one that limit the rates. हम्म, इसका क्या मतलब है? आगे लिखा हुआ है rate will be determined by the factor available sub optimum level. ये पूरा अभी मैं डिटेल में बताती हूँ कि इसका क्या मतलब है। एग्जैक्टली ये बताया किसने था, इसने ब-, ये बताया था ब्लैकमैन, जिन्होंने 1905 में बताया था लॉ ऑफ लिमिटिंग फैक्टर। क्या बताया था? If the chemical process is affecting by more than one factor then its rate will be determined the factor which is the nearest to its minimum value. It the factor which directly affect the process of quantity is changed. इसका मतलब है कि जैसे अगर किसी एक चीज़ का कंसंट्रेशन ज़्यादा है, हम्म, तो वो उसकी वजह से उस, वो, उसके फोटोसिंथेसिस पे इफेक्ट पड़ रहा होगा, चाहे वो कोई भी चीज़ है। अगर हम उसको बढ़ा दें तो उसका जो रेट होता है वो बढ़ जाता है। हम्म, तो उसको हम चेंज कर सकते हैं। मतलब जैसे, जैसे सपोज एक एग्जांपल, इसका मतलब है जैसे, जैसे वाटर का एग्जांपल ले लेते हैं कि अगर हम पानी बहुत कम दे रहे किसी भी प्लांट को, बिल्कुल पानी नहीं मिल रहा, बिल्कुल ना के बराबर मिल रहा है, हम्म, तो उसमें क्या होगा कि फोटोसिंथेसिस का जो रेट है ना वो बहुत कम हो जाएगा। बहुत कम हो जाएगा तो उसमें जो लिमिटिंग, लिमिटिंग रेट किसकी वजह से हो रहा है ऐसा, उसका लिमिटिंग फैक्टर क्या है, वो उस टाइम पे वाटर है। अगर हम उसमें वाटर वो पानी देना शुरू कर दें उस प्लांट को, तो क्या होगा, धीरे धीरे वो खुद से उसमें फोटोसिंथेसिस का रेट बढ़ना शुरू हो जाएगा। तो ये इन्होंने बताया है लॉ ऑफ लिमिटिंग फैक्टर। ये क्या कहता है, if the chemical process is affected by more than one factor then it rate will be determine the factor which is the nearest to a minimum value. It factor which is directly affect the process of the quantity is changed. हम्म, जब उसकी ज-, जिसकी वजह से तो रेट कम हो रहा है, अगर हम उसके क्वांटिटी को चेंज कर दें, उसका थोड़ा सा कंसंट्रेशन बढ़ा दे, तो उसमें क्या होता है कि उसके पूरा जो फैक्टर, जो फोटोसिंथेसिस, जो फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस है वो पूरा आगे बढ़ना शुरू हो जाता है, मतलब वो बढ़ जाता है। ये वाटर वाला एग्जाम्पल मैंने अपनी तरफ से बताया था, ये कहीं बुक में नहीं लिखा, ये मैंने सिर्फ समझाने के लिए बताया था कि अगर किसी चीज़ में, ये तो खुद सोचने की बात है ना, अगर पानी बहुत कम है, हम पानी दे ही नहीं रहे, तो उसका फोटोसिंथेसिस कम होने लगेगा। फोटोसिंथेसिस कम होने लगेगा तो उसको बढ़ाने का तरीका क्या है कि उसमें और वाटर ऐड कर दिया जाए, और वाटर ऐड करते रहेंगे हम तो उससे क्या होगा, धीरे धीरे उसका जो लिमिटिंग फैक्टर है वो ख़त्म होने लगेगा। लिमिटिंग फैक्टर इस टाइम तो वाटर है, वो अगर, अ, वाटर हम दे रहे हैं कंटिन्यूसली, पूरा पानी मिल रहा है पेड़ को, तो वो धीरे धीरे वापस से अपना फोटोसिंथेसिस नॉर्मल रेट पे ले आएगा, तो जो रेट ऑफ फोटोसिंथेसिस है वो बढ़ना शुरू हो जाएगा। अब इन्होंने क्या एग्जाम्पल लिया है, एनसीईआरटी कहती है presence of a green leaf and optimum light and CO2 condition, the plant may not photosynthesis if the temperature is very low. अगर टेम्परेचर बहुत कम है तो भी फोटोसिंथेसिस नहीं हो पाएगा। मतलब अगर प्रेजेंस ऑफ, इसमें लिखा है presence of a green leaf, green leaf है, ऑप्टिमम लाइट है, CO2 condition है, हम्म, the plant may not photosynthesis if the temperature is very low. Plant में फोटोसिंथेसिस नहीं होगा जब, अ, टेम्परेचर बहुत कम होगा। The leaf is if the given optimum temperature will start photosynthesis. अगर हम उसका टेम्परेचर, जो लाइट बहुत कम है, अगर हम थोड़ा सा टेम्परेचर को इंक्रीज कर दे तो क्या होगा कि उसके बाद फिर से फोटोसिंथेसिस होने लगेगा। चाहे आप लाइट का एग्जांपल ले लो, चाहे आप फोटोसिंथेसिस का ले लो, वो एक ही बात है, वो समझाने के लिए बताया गया है बस। अब इसके बाद स्टार्ट होते हैं फैक्टर्स। अब लाइट में भी क्या किया, लाइट की क्वालिटी, लाइट की इंटेंसिटी और ड्यूरेशन, मतलब कितनी देर के लिए लाइट मिल रही है। There is a linear relationship between the incident light and CO2 fixation rate at low light intensity. At higher light intensity, gradually the rate down does not show further increase as the factor become limiting. हम्म, ये क्या बताया कि अगर बहुत हायर लाइट इंटेंसिटी है तो rate does not show further increase, जो रेट ऑफ फोटोसिंथेसिस है वो और इंक्रीज नहीं करेगा, वो लिमिटिंग होता जाएगा, वो और बढ़ना बंद हो जाएगा। हम्म, इसका क्या मतलब है, light saturation occur at 10% of the full sunlight. जो लाइट सैचुरेशन है वो कितना, मतलब कितना चाहिए होता है, 10% चाहिए होता है फोटोसिंथेसिस के लिए। 10% इजीली अवेलेबल होती है, तो ला-, ये जो ये लाइट होता है ना, ये बहुत रेयरली फे-, लिमिटिंग फैक्टर बनता है, ये ज़्यादातर लिमिटिंग फैक्टर नहीं होता, क्योंकि 10% लाइट कभी भी मिल ही जाती है प्लांट्स को। हम्म, तो ये लास्ट लाइन में लिखा भी है, ये लास्ट लाइन में लिखा है except for the plant in shades और डेंस फॉरेस्ट, डेंस फॉरेस्ट या फिर शेडी एरिया इनको छोड़कर light is rarely a limiting factor in nature. Light जो है वो बहुत रेयरली लिमिटिंग फैक्टर होता है, वरना 10% जो लाइट होती है वो हमेशा मिल ही जाती है, तो उसमें फोटोसिंथेसिस बड़े आराम से हो जाता है। अगर हम बहुत ज़्यादा देंगे तो क्या होगा कि वो धीरे-धीरे वो और इंक्रीज़ नहीं करेगी। हम्म, तो यही बताया गया था इसमें। अब इसके आगे क्या लिखा हुआ है, increase in incident light beyond a point cause the breakdown of chlorophyll and decrease the photosynthesis. अगर हम सोचें कि लाइट को हम और बढ़ा दें, जितना मर्जी बढ़ाते रह जाएँ उतनी फोटोसिंथेसिस होती रहेगी, ऐसा नहीं होता। जैसे प्लांट्स की सबकी टॉलरेटिंग कैपेसिटी होती है, वो अगर हम बहुत ज़्यादा बढ़ा देंगे, बियॉन्ड लिमिट बढ़ा देंगे, तो उसके बाद क्या होगा कि उसके अंदर वो ब्रेक डाउन होगा क्लोरोफिल का, वो होने की वजह से फोटोसिंथेसिस बहुत कम हो जाएगा।
जो कि हम नहीं चाहते हैं। और इनडायरेक्टली याद रखने के लिए इसमें important पॉइंट ये है कि जो फोटोसिंथेसिस है वो ज़्यादातर ten percent of full sunlight में हो जाते हैं, मतलब टेन परसेंट ईजिली अवेलेबल हो जाती है, तो इसलिए जो लाइट होती है वो रेयरली और लिमिटिंग फैक्टर होता है, वरना लाइट कभी भी लिमिटिंग फैक्टर नहीं बनता है। अब इसका एक ग्राफ दे रखा है छोटा सा, देखो ये नीचे वाले ये वाली जो लाइन है एक्स एक्सिस की लाइट इंटेंसिटी शो कर रही है, और ये जो वाई एक्सिस है ये रेट ऑफ फोटोसिंथेसिस दिखा रही है। इसमें दिखाया है कि अगर उसको जितनी लाइट चाहिए उतनी मिल रही है तो क्या होगा कि ये रेट ऑफ फोटोसिंथेसिस बढ़ता जाएगा। बाद में अगर ज़रूरत से ज़्यादा मिलेगी तो उसके बाद फोटोसिंथेसिस और नहीं होगा, वो फिर रुक जाएगा, मतलब उसके बाद, उसके बाद और कोई चेंज नहीं आएगा। हम्म, और अगर ज़रूरत से ज़्यादा मिले बियॉन्ड अ पॉइंट तो उसमें क्या होगा, फिर ब्रेक डाउन ऑफ क्लोरोफिल होगा जो कि फोटोसिंथेसिस को कम करना शुरू कर देगा। अब है C O two, C O two concentration, major limiting factor. Concentration of C O two is very low at the temperature at the in the atmosphere. कितना होता है, zero point zero three to zero point zero four, इतना एटमॉस्फेयर में अवेलेबल है। हम्म, increase in concentration up to zero point zero five can cause increase of C O two fixation rate. Beyond this level it become damage, damaging over longer period. अगर इससे ज़्यादा बढ़ा देंगे तो वो भी डैमेज करेगा। हम्म, अब सी थ्री और सी फोर प्लांट्स में क्या होता है, differently to respond differently to C O two concentration. जो सी थ्री प्लांट्स है और सी फोर प्लांट्स है ये अलग-अलग, अ, सी ओ टू कंसनट्रेशन पे काम करते हैं। जैसे low light condition, neither group response to a high C O two condition. मतलब अगर लो लाइट कंडीशन है तो दोनों में से कोई भी काम नहीं करेगा, कोई भी रिस्पॉन्स नहीं करेगा high C O two condition पे। At high, high light intensity both C three and C four plant show increase the rate of photosynthesis. दोनों में सी थ्री और सी फोर में दोनों में अगर हाई लाइट इंटेंसिटी है तो दोनों में फोटोसिंथेसिस बढ़ जाएगा। सी फोर प्लांट, अब इनमें सैचुरेशन लिखी है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सैचुरेशन कितनी होती है, थ्री सिक्सटी। जो सी फोर प्लांट्स है saturation at about C three sixty micro per litre, और सी थ्री में कितनी होती है, उसकी होती है फोर फिफ्टी। ये important है, ये याद रहना चाहिए कि किसकी सैचुरेशन पॉइंट कितना था। सी फोर का होता है थ्री सिक्सटी और सी थ्री का होता है फोर फिफ्टी। हम्म, उसके बाद लिखा है current availability of C O two level is limiting to the C three plants. तो इन्होंने बताया कि जो availability of C O two है वो सी थ्री को बहुत ज़्यादा नहीं मिल पाती, तो उनके लिए ये लिमिटिंग है।
हम्म, तो अगर जैसे अब ये जो ये अब आगे बताएंगे कि सी थ्री प्लांट्स जो है respond to a high C O two concentration by showing increase the rate of photosynthesis lead a higher productivity. अगर इनका फोटो इनका कंसंट्रेशन बढ़ा दिया जाए सी ओ टू का, तो क्या होगा कि इनमें फोटोसिंथेसिस भी बहुत बढ़ जाएगा और बहुत अच्छी प्रोडक्टिविटी मिलेगी। तो ऐसा कैसे करते हैं हम? Has used for some green house crops such as tomatoes, bell pepper. ये important है दोनों, टोमेटोज एंड बेल पेपर, ये पी वाई क्यू भी है। ये याद रहना चाहिए कि किसकी ग्रीन हाउस क्रॉप्स जैसे कौन कौन सी जिनमें ये प्रोडक्टिविटी बढ़ जाती है सी ओ टू कंसनट्रेशन बढ़ाने के बाद, वो है टोमेटो और bell pepper. They are allowed to grow in carbon dioxide enriched atmosphere that yield that lead to a higher yielding. ये यहाँ पे हो गया हमारा carbon dioxide carbon dioxide concentration complete. अब इसके बाद नेक्स्ट आता है टेम्परेचर। टेम्परेचर में the dark reaction being enzymatic at the temperature control. Light reaction are also temperature sensitive sensitive they are affected to a much lesser extent. The C four plants response to a higher temperature show a high rate of photosynthesis. जो सी फोर प्लांट्स है वो हाई टेम्परेचर पे काम करते हैं, तो क्या होता है कि उसमें फोटोसिंथेसिस भी बहुत अच्छा होता है। C three plants have much lower temperature optimum. The temperature optimum depend on habitat. ये थोड़ा हैबिटेट पे भी डिपेंड होता है। And tropical plants have higher temperature optimum than the plant adapted to a temperature climate. जैसे इसका ओवरऑल मीनिंग ये है कि जो ये प्लांट्स होते हैं ना, इनको जैसे जो जिनको जिनको लाइट की बहुत ज़्यादा आदत है, ये टेम्परेचर बहुत ज़्यादा ले सकते हैं, ये इनके हैबिटेट पे भी डिपेंड करता है। हम्म, तो जो ये ट्रॉपिकल प्लांट्स होते हैं have a high temperature optimum, किसके कंपेरेबल जो ये बाकी की जगह पे होते हैं plant adapted to a temperature climates. ये लिखा हुआ है एक important पॉइंट। एक important पॉइंट है कि जो सी फोर प्लांट्स होते हैं वो बहुत हाई टेम्परेचर पे काम करते हैं और बहुत अच्छा फोटोसिंथेसिस करते हैं हाई टेम्परेचर पे। एक important ये है। उसके अलावा ये है कि dark reaction being enzymatic are temperature control and the light reaction also temperature sensitive, they affected to a much lesser extent. Temperature के बारे में इतना बहुत है, इससे ज़्यादा डिटेल में आएगा भी नहीं। important ये है कि ये याद रहना चाहिए कि स-, वो सबसे ज़्यादा टेम्परेचर पे कैसा काम होगा। सी फोर प्लांट्स जो हैं वो हायर टेम्परेचर पे बहुत अच्छा फोटोसिंथेसिस होता है, उनमें शो अ हायर फोटोसिंथेसिस। और उसके अलावा important ये है कि temperature optimum depend on the habitat, ये इनके हैबिटेट पे भी थोड़ा डिपेंड करता है। जैसे इन्होंने एग्जांपल दे रखा है, tropical plants have a higher temperature optimum than the plant adapted to a temperature climates. इसके बाद लास्ट आता है वाटर।
Water as a factor is more through its effect on the plant rather it directly on photosynthesis. Water stress cause stomata to close, hence reducing CO2 availability. मतलब वाटर स्ट्रेस मतलब जब पानी की कमी होती है, जब पानी की बहुत कमी होती है तो क्या होता है कि ये जो स्टोमेटा होते हैं ये क्लोज हो जाते हैं, हम्म, और सी ओ टू अवेलेबिलिटी भी कम हो जाती है। And water stress also make leaf wilt, मतलब ये थोड़ी सी अंदर की तरफ को मुड़ जाती है, दस रिड्यूसिंग सरफेस एरिया। इसमें क्या होता है कि इसका सरफेस एरिया कम हो जाता है एंड द सरफेस एरिया के साथ साथ मेटा, मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ भी, ये सारी की सारी चीज़ें कम हो जाती हैं। वाटर में इम्पॉर्टेंट क्या है? इम्पॉर्टेंट ये है कि अगर वाटर स्ट्रेस होता है तो स्टोमेटा क्लोज हो जाते हैं, तो सी ओ टू अवेलेबिलिटी भी कम हो जाती है, ट्रांसपीरेशन डिक्रीज हो जाता है, सरफेस एरिया कम हो जाता है इनके ऐसे थोड़े से मुड़ जाने से, विल्टिंग ऑफ लीव्स की वजह से। और क्या होता है इसमें मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ भी डिक्रीज हो जाती हैं। बस यहाँ पे हमारा हो गया फोटोसिंथेसिस इन हायर प्लांट्स पूरा कंप्लीट। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो लाइक करो, चैनल सब्सक्राइब करो। Thank you.